नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आप जहाँ भी रहें हमेशा स्वस्थ रहें, खुश रहें और व्यस्त रहें, ये सदा हम कामना करते हैं ईश्वर से। दोस्तों, हमारे चैनल का मकसद है आप तक सही और शुद्ध 100 परसेंट आयुर्वेदिक जानकारियों को पहुंचाने का प्रयास करना। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देने जा रहे हैं, इसलिए वीडियो पर अंत तक बने रहिए और स्किप करने की कोशिश मत कीजिए। दोस्तों, कोई भी जानकारी आपको जीवन में कभी भी काम आ सकती है, इसलिए इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। बहुत ही लाभकारी और बहुत ही फ़ायदेमंद ये जानकारी होने वाली है। दोस्तों, वीडियो के माध्यम से जो ये वनस्पति, ये पौधा या फिर इसे कोई फसल ही कह लीजिए, ये देख लीजिए और अच्छे से इसकी पहचान कर लीजिए। दोस्तों, ये कोई और पौधा नहीं है, यह गेहूँ का जवारा है। आप देख रहे हैं, हम एक खेत में आपको लेकर के आए हैं। यहाँ पर बहुत सारा गेहूँ की बुआई हुई है। तो हम आज आपको गेहूँ के जवारे के फ़ायदे के बारे में बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, यदि वीडियो और जानकारी थोड़ी सी भी पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से हमारा मनोबल बढ़ता है और हम आपके लिए ऐसी जानकारी भरी वीडियो लेकर आते रहते हैं। दोस्तों दोस्तों ये गेहूं का जवारा जो होता है बहुत ही पौष्टिक होता है। इसमें बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं, बहुत सारे प्रोटीन, बहुत सारे विटामिन, मिनरल्स और बहुत सारे पोषक तत्व इसमें निहित होते हैं। आयरन तो भरपूर मात्रा में पाया जाता है। ये गेहूं का जवारा बहुत ही लाभप्रद होता है कई बीमारियों को नष्ट करने के लिए। दोस्तों, इसे तो उखाड़ना नहीं चाहिए, नष्ट नहीं करना चाहिए, लेकिन अभी ये फसल तैयार नहीं है, लेकिन हमको आपको जानकारी देनी है तो इसे हम थोड़ा सा उखाड़ करके आपको दिखा रहे हैं। दोस्तों, ये गेहूं का जवारा जो होता है आपको ब्लड की कमी नहीं होने देता है। अगर आपको एनीमिया जैसी भयंकर परेशानी है तो उससे भी यह छुटकारा दिला देता है। दोस्तों, इसके लिए एनीमिया होने पर यानी ब्लड की कमी होने पर अगर आपको ब्लड नहीं बन रहा है तो आप क्या करें। दोस्तों, इसके लिए गेहूं के जवारे को आप लें, कम से कम इतनी मात्रा या इससे भी ज़्यादा मात्रा लें और इसको कूट पीस करके इसका रस निकाल लें। दोस्तों, इसका रस का अगर सेवन आप कंटिन्यूअस सुबह में करते हैं, थोड़ा सा देसी गुड़ मिला करके, तो आपको एनीमिया जैसी भयंकर परेशानी से, भयंकर बीमारी से आपको मुक्ति मिलेगी, छुटकारा मिलेगा। और अगर आपको ब्लड नहीं बन रहा है दोस्तों, तो ब्लड बनना प्रारंभ हो जाएगा। ये गेहूं का जवारा इतना फ़ायदेमंद होता है। यह ब्लड को संचारित करने का काम भी करता है। अगर आपको ब्लड नहीं बन रहा है तो फिर से ब्लड बनाने का भी कार्य करता है। अगर आपको ब्लड की कमी है तो इस गेहूं के जवारे का रस का सेवन कंटिन्यूअस सुबह में खाली पेट का अगर करें तो आपके शरीर में कभी ब्लड की कमी नहीं होती है। दोस्तों, ये गेहूं के जवारे की जड़ आप जो देख रहे हैं, ये जड़ भी किसी रामबाण औषधि से कम नहीं है।
अगर आपको भयंकर बवासीर की प्रॉब्लम है तो इस जवारे की जड़ को लेकर के आएँ, इसका पीस कर रस निकाल लें। इसमें दो काली मिर्च 20 ग्राम देसी गुड़ मिला करके कंटिन्यूअस सुबह में सेवन करें। दोस्तों, यकीन नहीं होगा, एक सप्ताह के भीतर ही आपका भयंकर से भयंकर बवासीर को यह मिटा देगा। इतना फ़ायदेमंद होता है ये जवारे की जड़ का जो रस होता है। दोस्तों, इसके अतिरिक्त इसकी तासीर बहुत ही ठंडी होने की वजह से अगर आप के चेहरे पर दाग धब्बे, झाइयाँ, कील मुहासे इत्यादि हैं, आपका चेहरा सुंदर नहीं दिखता है, निखार नहीं दिखता है, तो आप क्या करें, इस गेहूं के जवारे को लो, ये जो पत्तियां कोमल कोमल आप देख रहे हैं, अच्छे से इसको पीस करके अच्छा सा पेस्ट बनाएं और इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर मिला करके कॉन्टीन्यूअस सुबह में आप इसका इसको पेस्ट की तरह से अपने चेहरे पर फेशियल जैसे आप लगाते हैं, फेस पैक लगाते हैं, उस तरीके से लगाइए। 20 मिनट ड्राई होने के लिए छोड़िए। 20 मिनट के बाद इसे नॉर्मल वाटर से धोकर साफ़ किया कीजिए। एक सप्ताह में ही आपके चेहरे पर नेचुरल निखार आएगा, आपका चेहरा गोरा चिकना और चमकदार दिखने लगेगा तथा आपके चेहरे के जितने भी पिंपल्स इत्यादि होंगे वो भी समाप्त होंगे। दोस्तों, इतना फ़ायदेमंद होता है ये गेहूं के जवारे का रस। दोस्तों, गेहूं के जवारे का रस अगर कंटिन्यूअस आप सेवन करते हैं तो किसी भी प्रकार की आपको कमजोरी नहीं रह जाती है, आपको बल प्रदान करता है, ये इतना फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों, जांडिस यानी पीलिया रोग होने पर क्या करें, ये गेहूं के जवारे की जो जड़ें देख रहे हैं, इस जड़ों को आप लें, धो करके इसका रस निकाल लें बीस एम एल की मात्रा में, एक गिलास छाछ में इसको मिक्स करें और कंटिन्यूअस सुबह में खाली पेट सेवन करें। दोस्तों, आपकी पीलिया रोग को यह जड़ से मिटा देगा। दोस्तों, इसके अतिरिक्त बहुत सारे इसके लाभ हैं, बहुत सारे फ़ायदे हैं। अगर आपकी रक्त को शुद्ध करना है, रक्त में अशुद्धि हो गई है तो गेहूं के जवारे के रस का सेवन कीजिए, रक्त की शुद्धि होगी। मूत्र विकार होने पर गेहूं के जवारे को आप छाछ में मिला करके सेवन कीजिए, इससे आपके मूत्र विकार नष्ट होते हैं, पेशाब की रुकावट या जलन समाप्त होती है। दोस्तों, यह किडनी और लीवर को स्वस्थ बनाता है, आपके शरीर को बल प्रदान करता है। गेहूं के जवारे का आप रस का सेवन कीजिए, आपका शरीर एकदम तंदुरुस्त रहेगा, आपको किसी भी प्रकार की कमजोरी नहीं होगी। दोस्तों, तो आज की वीडियो और आज की जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको यह वीडियो और जानकारी लाभकारी लगती है तो अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर करें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी, एक नई शुभकामना के साथ। तब तक आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें और अपना ध्यान रखें। ओके दोस्तों, नमस्कार, take care and bye bye.